जय श्री हरि विष्णु, भगवान विष्णु की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो मित्रों, आज हम राजा अंबरीश और दुर्वासा ऋषि की कथा सुनाएँगे। एक कथा जो है, इस कथा में एकादशी व्रत की महिमा को बताया गया है। साथ ही एकादशी व्रत करने वाले के लिए ध्यान देने योग्य ये बातें हैं कि एकादशी व्रत का पारण द्वादशी के दिन सही समय पर ही करें, तभी व्रत का पुण्य मिलेगा। तो आइए कथा को श्रवण करते हैं कि राजा अंबरीश ने एक बार अपनी पत्नी के साथ श्री कृष्ण को प्रसन्न करने के लिए सभी एकादशियों के व्रत का नियम किया। व्रत पूरा होने पर पारण के दिन उन्होंने धूमधाम से भगवान की पूजा की, ब्राह्मणों को गोदान किया। यह सब करके जब वे पारण करने जा रहे थे, तभी महर्षि दुर्वासा वहां शिष्यों सहित पधारे। राजा ने उनका सत्कार किया और उनसे भोजन करने की प्रार्थना की। दुर्वासा जी ने राजा की प्रार्थना स्वीकार कर ली और स्नान करने यमुना तट पर चले गए। द्वादशी केवल एक घड़ी शेष थी। द्वादशी में पारण न करने से व्रत भंग होता, उधर उधर अतिथि से पहले भोजन करना अनुचित था। ब्राह्मणों से व्यवस्था लेकर राजा ने भगवान के चरणोदक से पारण कर लिया और भोजन के लिए ऋषि की प्रतीक्षा करने लगे। दुर्वासा जी ने स्नान करके लौटते ही तपोबल से राजा के पारण करने की बात जान ली। वे बहुत क्रोधित होते हुए बोले, मेरे भोजन के पहले इसने पारण क्यों किया? उन्होंने मस्तक से एक जटा उखाड़ ली और उसे जोर से पृथ्वी पर पटक दिया। उससे कालाग्नि के समान कृत्या नाम की भयानक एक राक्षसी निकली और तलवार लेकर राजा को मारने दौड़ी। राजा जहां के तहां स्थिर खड़े रहे, उन्हें तनिक भी भय नहीं लगा। वे तो सर्वत्र सब रूपों में भगवान को ही देखते थे। उन्होंने तो कृत्या में भी भगवान ही दिखा, परंतु भगवान का सुदर्शन चक्र जो भगवान की आज्ञा से पहले ही राजा के रक्षा में नियुक्त था, उसने पलक मारते कृत्या को भस्म कर दिया और दुर्वासा की ओर दौड़ा। अपनी कृत्या को इस प्रकार नष्ट होते और ज्वाला में कराल चक्र को अपनी ओर आते देख दुर्वासा जी प्राण लेकर भागे। इंद्रादि लोकपाल तो उन्हें क्या शरण देते, स्वयं ब्रह्मा जी और शंकर जी ने भी उन्हें आश्रय नहीं दिया।
भगवान भोलेनाथ को दया आ गई। तो भगवान भोलेनाथ ने उनको भगवान विष्णु के पास ही जाने को कहा। अंत में वे वैकुंठ गए और भगवान विष्णु के चरणों पर गिर पड़े। दुर्वासा ने कहा कि हे शरणागत वत्सल, हे ब्रह्मण्य देव, हे आर्त जन रक्षक, मेरी रक्षा करो। भगवान विष्णु ने कहा कि महर्षि, मैं स्वतंत्र नहीं हूँ, मैं तो भक्तों के पराधीन हूँ। इसलिए हे ऋषिवर, आप उन महाभाग नाभाग तनय अम्बरीश के ही पास जाएँ, वहीं आपको शांति मिलेगी। इधर राजा अंबरीश बहुत चिंतित थे। उन्हें लगता था कि मेरे ही कारण दुर्वासा जी को मृत्यु भय से ग्रस्त होकर भूखे ही भागना पड़ा। यह सोचकर वे केवल जल पीकर ऋषि के लौटने की पूरे एक वर्ष तक प्रतीक्षा करते रहे। एक वर्ष के बाद दुर्वासा जी जैसे भागे थे, वैसे ही भयभीत दौड़ते हुए आए और उन्होंने राजा का पैर पकड़ लिया। ब्राह्मण के द्वारा पैर पकड़े जाने से राजा को बड़ा संकोच हुआ। तो राजा अंबरीश ने भगवान विष्णु की स्तुति की। भगवान विष्णु की स्तुति करने से सुदर्शन चक्र।